हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में आप सबके साथ टू केक्स डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ और दोनों ही जो केक थे वो मेरे पास एक ही सेम डे के ऑर्डर थे और दोनों ही केक कस्टमाइजेशन वाले थे। दोनों केक को मुझे पेपर टॉपर के साथ बनाना बनाना था। तो सबसे पहले मैं जो केक बना रही हूँ ये मैं 1.5 केजी में बना रही हूँ और इसके लिए जो स्पंज मैंने बेक किया है वो 900 ग्राम बैटर के साथ बेक किया है और दो मोल्ड चूज़ किए हैं मैंने। सिक्स इंच सिक्स इंच के टू मोल्ड्स में मैंने 450 ग्राम 450 ग्राम बैटर ऐड करके लगभग दो स्पंज बना लिए थे और उसके बाद टू टू लेयर्स में डिवाइड किया है। ये एक फिलिंग वाला केक था तो ये काफ़ी ओवरवेट भी था क्योंकि इसमें मैंगो की काफ़ी अच्छी खासी फिलिंग गई थी। ये एक mango cake था तो मैंगो को मैंने कुक करके फिल किया है लगभग थोड़ी सी शुगर के साथ तीन तीन से चार मिनट तक मैंने उसे कुक किया, उसके बाद उसे फिल किया है मैंने। और उसके बाद ये जो टॉल केक के लिए मैंने डिज़ाइन सोचा था उसी के अकॉर्डिंग मैंने six inch cake mould use किया था और ये मैं टॉल केक बना रही थी। तो ये वाला जो केक था वो मैं स्पाइडरमैन की थीम पर बना रही थी। ये वाले केक के लिए उन्होंने कस्टमाइजेशन के लिए नहीं बोला था, बट मेरे पास पेपर टॉपर पड़े हुए थे तो मैंने पूछ लिया था कि स्पाइडरमैन वाला बना दूँ, तो उन्होंने बोला ठीक है बना दीजिएगा। तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने ये बना दिया था। तो सिंपल ब्लू कलर मैंने ऐड किया है वाइट क्रीम में और उसके बाद ये ब्लू का शेड बनाया है। और टॉप को क्लीन करने के लिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हॉट वाटर का यूज़ किया है, जिससे कि टॉप बहुत ही अच्छी नीट एंड क्लीन वे में जो है क्लीन हो जाती है। जब भी मुझे सॉल नहीं बनाना होता टॉप पर और कस्टमाइजेशन वाला केक होता है तो हमेशा मैं हॉट वाटर का यूज़ करती हूँ टॉप को क्लीन करने के के लिए, क्योंकि जो साइड्स है वो स्क्रैपर की हेल्प से बहुत ईजिली क्लीन हो जाती हैं। उसके बाद ये मैंने रेड ड्रिप बनाई है और ये मैंने वाइट चॉकलेट कंपाउंड को मेल्ट करके बनाई है। वाइट चॉकलेट कंपाउंड में मैंने थोड़ी सी क्रीम ऐड की है और उसके बाद रेड कलर ऐड किया है। उसके बाद मैंने ये ड्रिप बनाई है। ड्रिप थोड़ी सी पतली थी, अगर थोड़ा सा और ड्रिप गाढ़ा होता या फिर केक ठंडा होता, केक भी ठंडा नहीं था, इसकी वजह से थोड़ा सा ड्रिप नीचे तक चला गया। अगर मैं थोड़ा सा अपने पाइपिंग बैग को कम प्रेस करती तो ड्रिप एकदम परफेक्ट बनते। बट यहाँ पर समटाइम्स होता है, हम लोगों से भी जल्दी में केक बनाते हैं तो समटाइम्स ऐसा हो जाता है। तो ड्रिप्स थोड़े से नीचे बेस पर चले गए थे। आप लोग जब ड्रिप बनाओ तो एक बार एक ग्लास पर चेक कर लो ड्रिप बनाकर, अगर बहुत ज़्यादा फ्लो नहीं हो रहा है ड्रिप तभी आप केक पर बनाओ। मैं वैसे पैसे हमेशा पहले एक ग्लास पर चेक करती हूँ ड्रिप बनाकर, उसके बाद ही केक पर बनाती हूँ। उसके बाद जो टॉप पर मैं ये स्पाइडरमैन का जो नेट होता है वो मैं बना रही हूँ और उसके लिए मैंने गनाश का यूज़ किया है। ये गनाश की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है अभी इस टाइम पर। Simple two is to one के रेशियो में जो गनाश होता है वही गनाश मैंने थोड़ा सा मेल्ट कर लिया था और उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये नेट बनाने के लिए, जो स्पाइडरमैन का जाल होता है उसे बनाने के लिए। तो ये मैंने बना दिया है और उसके बाद मैंने नोज़ल नंबर एन फाइव लिया है और रेड कलर की व्हिप क्रीम बनाई है। रेड कलर की व्हिप क्रीम कैसे बनानी है उसका वीडियो मैंने कल ही रील्स वीडियो आप सबके साथ शेयर किया है। आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिएगा, जिससे कि आप लोग भी परफेक्ट व्हिप क्रीम में रेड कलर बना पाओ। तो एन फाइव नोज़ल मैंने लिया था और उसके बाद इस तरीके से ये रोप डिज़ाइन मैंने क्रिएट किया है।
एन फाइव नोज़ल की हेल्प से मैंने इस तरीके से ये ट्विस्ट करते हुए रोप डिज़ाइन क्रिएट करके टॉप पर बना दिया है, जिससे कि हाइट भी काफ़ी अच्छी खासी इनहेंस हो गई है और केक डिज़ाइन अच्छा लग रहा है। दो टॉपर थे मेरे पास, पेपर टॉपर स्पाइडरमैन के, तो दो टॉपर यूज़ करके ही मैंने आ, सिंपल सा ये केक बना दिया था। मैंने इसके चार्जेस नहीं लिए थे बिल्कुल भी, क्योंकि मैंने खुद से पूछा था स्पाइडरमैन बना दूँ, तो मैंने ऐसे ही बना दिया था। काफ़ी टाइम से रखे हुए थे ये टॉपर्स भी, और जब उन्होंने बोला था 1.5 केजी का केक है तो मैंने सोचा बना देती हूँ, तो मैंने बना दिया था। और उसके बाद इस तरीके से मैंने टॉपर्स को लगा दिया, एक मैंने टॉप पर लगाया था और एक मैंने साइड वॉल्स पर इस तरीके से फ्रंट पर लगा दिया था। और जो भी मेंशन करना था बर्थडे बॉय का नेम वगैरह, वो मैंने फॉन्डेंट पर मेंशन कर दिया था। और इस तरीके से ये केक बनकर एकदम रेडी था। तो इस तरीके से ये केक बनकर रेडी था। अभी पता नहीं क्यों बहुत डार्क दिख रहा है कैमरे में, कलर इतना डार्क नहीं था, लाइट कलर था थोड़ा सा। तो ये वाला केक एकदम रेडी था। उसके बाद जो दूसरा केक बना रही थी वो मैं, वो भी पेपर टॉपर के साथ मुझे बनाना था। और ये वाला सेम डिज़ाइन जो मैं बना रही थी ये मेरे ही वीडियो को देखकर और फ़ोटो को देखकर इंस्टाग्राम पर उन्होंने पसंद किया था। और सेम लकीली मेरे पास सेम कलर की सेम पेपर टॉपर भी थे, तो वो मुझे बनाना था। ये एक unicorn Theme Cakes था, तो इसका जो वेट था वो वन के जी था और इसे बनाने के लिए भी मैंने सिक्स इंच केक मोल्ड का यूज़ किया है। और उसके बाद मैं इस केक को बना रही हूँ। इस केक का जो फ्लेवर था वो बटर स्कॉच था, तो जो butter scotch butter scotch sauce मैंने बनाया है वो मैंने घर पर ही बनाया है। Home made butter scotch sauce है ये। और इसे की रेसिपी अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोग पेज और चैनल से जाकर देख सकते हो, ऑलरेडी वहाँ पर इसकी रेसिपी है। और आप लोग लास्ट वीडियो में काफ़ी बार गनाश की रेसिपी के लिए पूछ रहे थे, तो गनाश की रेसिपी ऑलरेडी मैं दो तीन बार शेयर कर चुकी हूँ, आप लोग वहाँ से देख लेना। अदरवाइज़ मैं थोड़े टाइम बाद फिर से एक रेसिपी शेयर कर दूंगी आपके साथ। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर जो कैरमल ऐड किया है, क्रीम ऐड की है। और उसके बाद जब मैं बटर स्कॉच केक बनाती हूँ तो क्रीम में थोड़ा सा बटर स्कॉच एसेंस भी ऐड करती हूँ और उसके बाद केक बनाती हूँ। और इसके बाद जो मैंने बटर स्कॉच नट्स और जिसे बटर स्कॉच प्रालीन या फिर आलमंड प्रालीन भी बोलते हैं, वो भी होममेड है, उसकी भी रेसिपी ऑलरेडी चैनल और पेज पर है, आप लोग वहाँ से देख लेना। तो इस तरीके से चारों लेयर को मैंने अच्छे से क्रम कोट कर लिया है। और इस केक की हाइट मुझे अच्छी बनानी थी तो सिक्स इंच केक मोल्ड मैंने यूज़ किया था और थोड़ा सा क्रीम भी मैंने ठीक ठीक यूज़ किया है अंदर साइड में, जिससे कि क्रीम की जो केक की हाइट है वो मुझे अच्छी मिल जाए। उसके बाद इस केक की डिज़ाइनिंग करने के लिए मैंने सिंपल पिंक कलर ऐड किया है वाइट क्रीम में और उसके बाद इस केक की डिज़ाइनिंग की है। बट इस केक की जब मैं फाइनल फ्रॉस्टिंग कर रही थी, फाइनल फ्रॉस्टिंग करते टाइम ये क्रीम बहुत जल्दी से सेट हो गई, क्रीम ड्राई होने लग गई थी, तो फिनिश केक का अच्छा नहीं आ रहा था। तो उसके बाद मैंने फिर से थोड़ी सी क्रीम में पिंक कलर ऐड किया और उसके बाद एक लेयर बहुत पतली लेयर मैंने और अप्लाई की और उसके बाद केक अच्छे से जब फिनिश हो गया उसके बाद मैंने इसकी फाइनल डिज़ाइनिंग की है। तो इसकी फाइनल डिज़ाइनिंग के लिए मैंने बहुत सारे कलर बनाए थे, एक दो कलर बने हुए भी रखे थे, दो तीन कलर मैंने बना लिए थे। और इस तरीके से रैंडमली मैंने पाइपिंग बैग में अलग अलग कलर ऐड कर दिए हैं। पहले पिंक लिया है, ब्लू, येलो, पर्पल, जो भी कलर मैंने बनाए थे थोड़ा थोड़ा सा उन्हें मैं ऐड करती गई हूँ रैंडमली। और उसके बाद पाइपिंग बैग में मैंने पहले मैंने कोई नोज़ल नहीं ऐड किया था, उसके बाद मैंने पाइपिंग बैग को दूसरे दूसरे पाइपिंग बैग में रख दिया और उसके बाद मैंने जो नोज़ल लिया है, पहले वो मैंने एम वन नोज़ल लिया है और उसके बाद एम वन नोज़ल की हेल्प से मैंने ये कलरफुल रोजेट बनाए हैं। फिर मैंने सेम पाइपिंग बैग को निकाल लिया और दूसरे पाइपिंग बैग में ऐड किया। उसके बाद जो मैंने नोज़ल यूज़ किया है वो मैंने फोर बी नोज़ल लिया है और उसके बाद ये ड्रॉप वाला और ये छोटे साइज़ के रोजेट बनाए हैं। तो इस तरीके से ये टॉप पर मैंने डिज़ाइन, कलरफुल डिज़ाइन बनाकर कंप्लीट किया है और उसके बाद मेरे पास ये पेपर टॉपर थे जिनकी हेल्प से मैंने ये केक डिज़ाइन बनाकर कंप्लीट किया है। पेपर टॉपर्स को लगा दिया है। उसके बाद मैंने कुछ बटरफ्लाई इसमें ऐड किए हैं, कुछ गोल्डन स्प्रिंकल्स मैंने इसमें ऐड किए हैं और केक बहुत बहुत प्यारा लग रहा था। जब भी कोई कलरफुल केक बनता है तो उसमें अपने आप से ही बहुत सुंदर लगने लग जाता है क्योंकि वो कलर्स उसमें बहुत सारे ऐड होते हैं। जब भी आप डार्क कलर बनाओ या बहुत सारे कलर ऐड करो, हमेशा जेल फ़ूड कलर का ऐड करो, तभी कभी भी आपकी क्रीम कड़वी नहीं होगी। अगर आप लिक्विड कलर का यूज़ करोगे क्रीम आपकी डेफिनेटली बिटर हो जाएगी। तो जब भी आपको डार्क कलर्स बनाने हैं और ज़्यादा क्वांटिटी में कलर ऐड करना है तो हमेशा आप लोगों को जेल फ़ूड कलर ही ऐड करना है। तो तो अभी यहाँ पर ये केक बनकर भी रेडी है। आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में पूछ सकते हो या फिर केक बनाते टाइम आपको कौन कौन सी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है, कौन सी चीज़ें आप लोगों की क्लियर नहीं है, किन चीज़ों में आपका परफेक्शन नहीं है। इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के उन कमेंट्स का रिप्लाई करूँगी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर।